हलो फ्रेंट्स नमस्कार सिक्रेट सक्सेस में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में कच्छा नौ के इतिहास चेप्टर नुबर फ़स्ट जिसका नाम है फ्रांसिसी क्रांती दोस्तो इस चेप्टर से रिलेटेड अब्जेक्टिब कोश्चन यहने के MCQ परसने को देखने वाले हैं जो की 2025 के 9th क्लास का एक्जाम में बहुत हेलफुल होने वाला है दोस्तो अगर आप 9th क्लास से पढ़ते हैं और 2025 में इसका एक्जाम देने वाले हैं तो यह वीडियो बिना अस्किप की पूरा आपको जरूर देखना है और अगर आप यह चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को ओन जरूर कर लिजेगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिल सके चलिए वीडियो को बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो का पहला सवाल है टाइल क्या था दोस्तों फ्रांस में दो परकार के कर लिया जाता था एक था टाइल आपको ध्यान में रखना है एक था टाइल और दूसरा था टाइड ओके दोस्तों टाइल जो ह ओसे टाइद करते थे जिस कर को राजा लेता था उसे टाइल कहते थे तो यहां परकार के कर था जो की भूमे के बदले में राज हरा लिया जाता था ओप्सन नमबर इसमें 20 आई होगा नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर 2 लुई सुलामा के कर बढ़ाने का क्या कारण था पहला कारण दिया है फ्रांस की जनसंख्या में बिर्धी दोस्तों आपको याद होगा कि 1715 इस्वी में फ्रांस की कितना जनसंख्या था 2.3 कडोर था जो कि 1789 इस्वी में बढ़कर के कितना हो गया था 2.8 कडोर हो गया था तो जिस परकार से जनसंख्या में बिर्धी हो रहा था उस परकार से रोजगार में बिर्धी नहीं हो रहा था लेकिन सरकार जो है लगतार tax बढ़ाते जा रहा था तो tax बढ़ाने के कारण ही France की करांती हुआ था तो पहला कारण तो ठीक है जनसंक्या में बिर्दी हो रहा था जिसके कारण सरकार जो है वो कर बढ़ा रहा था दूसरा option है सरकार के उबर करज का बोज आपको याद होगा कि अमरीका के 13 उपनिवेश जो है वो अंग्रेज के हाथों में था ठीक है जिसको अजाद करवाने के लिए फ्रांस के उपर 10 अरब लिवरे का कर्ज का बोज हो गया था ठीक है जिसे चुकाने के लिए सरकार जो है वो जनता के उपर कर बढ़ा दिया था तो दूसरा कारण भी सई है परला कारण भी सई है तिसरा है बार-बार यूद किमार ठीक है फ्रांस में लगतार हंगामा हो रहा था लगतार महंगाई बढ़ने के कारण जो है जनता बढ़क रही थी और बार-बार यूद कर रही थी तो ये भी कारण सई है तो इसमें A, B, C तीनो सई है तो इसमें D option सई होगा option number D इन में से सभी जो है वो कर बढ़ाने का सई कारण था ठीक है next question है question number 3 कि town hall के सामने कितने लोग इकठा हुए थे जिन्होंने जन सेना को गठन करने के लिए निरने लिया था तो आपको याद है कि पेरिस में एक जगा है town hall जहां पे 7000 लोग जमा हुए थे और ये निरने लिये थे कि राजा के खिलाप जब तक राजा के सकती को कम नहीं किया जाएगा तब तक ये संगठन तुटेगा नहीं तो 7000 लोग मिल करके और अपना संगठन बनाये थे और राजा के खिलाप जो है लड़ाई किये थे ठीक है चलिए नेक्स कोशन है कोशन नमबर फोर कोशन नमबर फोर है 1789 में फ्रांस के करांति किसके सासन में हुई थी तो 1789 में आपको याद होगा कि लोई सुलाहमा जो ह 20 वर्स के उमर में राजा बना था ठीक है और इसका साधी किस्से हुआ था तो अस्ट्रिया के एक राजकुमारी थी जिसका नाम था मैरी एंतोहने उससे विवाग किया था ठीक है तो आपको याद होगा कि लूई सुलाहमा जो है 1789 में जो है कर बढ़ा दिया था जिसके का एस्टेट में रखा गया था प्रथम एस्टेट में पादरी था दूसरा एस्टेट में कौन था कुलीन था और तिसरा एस्टेट में जितने भी मद्वर्ग थे और ये कर्मचारी था या किसान वर्ग था या बैपारी वगेरा जो भी थे वो तिसरे एस्टेट में थे आप और कर चुकाना इन ही लोगों का था इन लोगों का सिर्फ सासन करना था ठीक है इसलिए फ्रांस के करांती हुआ था तो यहां पर कॉस्चन लिखा है कि द्वितिया स्टेट के लोगों को क्या कहा जाता था तो कुलीन कहा जाता था ठीक है और तिर्थिया स्टेट के लोग जो लूई सोलाहमा या इनमे से कोई नहीं दोस्तों बहुत सारे बच्चे जो है एक्जाम में जब बैटे होते हैं तो लूई सोलाहमा के बारे में पढ़के जाते हैं इसलिए लूई सोलाहमा को टिक लगा करके या सही करके घर वापस चले आते हैं लेकिन ये उत्तर जो है वो ग पाथन कहा था ठीक है नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर साथ कि 1774 में फ्रांस की राजगती पर कौन बैठा था ओके तो आपको याद होगा कि 1774 में फ्रांस के राजगती पर लुई सुलहमा बैठा था ऑप्सन नमबर ए इसमें सही उत्तर हो जाएगा और इसका साधी क किसके साथ होता है राजकुमारी जिसका नाम थाम यह इनमें से कोई नहीं तो इसका सही उत्तर होगा लिब्रे जो था वो फ्रांस की मुद्रा था ठीक है आपको ध्यान में रखना है लिब्रे फ्रांस की मुद्रा था ठीक है नेक्स्ट कोशन नमबर नौ कि सीधे राज्य को अदा किये जाने वाले कर को क्या कहते थे यानि राजा को दिये जाने वाले कर को क्या कहते थे टाइल कहते थे और टाइद कौन सा कर होता था जो चैल्स को दिया जाता था उसे टाइद कहते थे ओके next question है question number 10 question number 10 है France C. करांति की शुरुवात कि सहर से हुई थी option number A है Rome से या Britain से या Paris से या Norway से कोई नहीं दोस्तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा Paris option number C है सही उत्तर ठीक है France की करांति का सुरुवात Paris के टॉन होल सहर से शुरुवात हुआ था next question है question number 11 Marseille क्या है option number A है France की राष्टिय गित या Spresa की राष्टिय गान या Britain की राष्टिय जंडा या इनमें से कोई नहीं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A France का राष्टिय गित जो है उसका नाम था Marseille next question है question number 12 है मेनर क्या था option number A है भवन गौं या अस्टेट या इनमें से कोई नहीं दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेनर जो था वो अस्टेट था ठीक है और आपको याद होगा कि France में जो लोगों को वरगी कृत किया गया था वो तीन अस्टेट में किया गया ठीक है चलिए next question question number 13 है कि Napoleon Bonapart कौन था option number A है जर्मनी का समराड था या France का समराड था या रूस का समराड था या England का समराड था तो इसका सही उत्तर है option number B Napoleon Bonapart जो है वो France का समराड था आपको याद होगा कि 1804 एस्वी में Napoleon Bonapart ने France का समराड बना था और 1815 इस्वी में Waterloo के युद में किस युद में? Waterloo के युद में Napoleon Bonapart का हार हो जाता है ठीक है? next question है question number 14 कि ओलंप दे गुज कौन थी? option number A है करांतिकारी महिला option number B है समाजिक महिला या चित्रकारी महिला या इन में से कोई नहीं तो आपको ध्यान में रखना है ओलंप दे गुज जो थी? वो एक करांतिकारी महिला थे question number 15 है आतंग कराज किस ने अस्थापित किया था? option number A है लूई सुलहमा option number B है नेपोलियन बोनापाट option number C है रूबे स्पेर या इन में से कोई नहीं तो दोस्तों आपको याद होगा कि जब लूई सुलहमा को 1793 इस्वि में फासी पे चड़ाया गया था इसके बाद फ्रांस की सत्ता जो है वो किसके हाथ में आ गया था? जनता के हाथ में आ गया था ठीक है? जनता को कोण नेतरित्व कर रहा था? तो वो था रूबे स्पेर अतंग का राज इस्थापित किया था आतंग का राज इसलिए इससे कहा जाता है क्योंकि ये किसी को ने सुनता था इसके खिलाब जो भी जाता था उसे सिधे कीलोटिन पर चड़ा दिया जाता था इसके दोवारा ठिक है इतना सक्त कानून लागू किया था जिसे इसका समर्थक भी जो है तराही तराही करने लगा था इसलिए कहा जाता है कि रोबेस पेर नहीं फ्रांस में आतंक राज्य का स्थापना किया था और इसे भी जब जनता तंग आ गया तो 1794 में इसको भी गिलेटिन पे चढ़ा दिया गया ठिक है यानि इसका भी मौत के घाट उतार दिया गया चलिए नेक्स्ट कोशन कोशन नमबर है 16 कोशन नमबर 16 है फ्रांस सिसी करांतिक की सुरवात कब होई थी 14 जुलाई 1789 को या 17 जुलाई 1795 को या 1 जुलाई 1780 को या इन में स कोई नहीं तो दोस्तों आपको याद होगा कि 14 जुलाई 1789 को फ्रांस की करांतिक शुरवात हुई थी ठीक है ऑप्सन नमबर इसमें A सही होगा कोशन नमबर 17 है कि टायद का अर्थ क्या होता है ऑप्सन नमबर A है समान कर उतपात कर या धार्मिक कर या इन में से कोई नही तो दोस्तों आपको याद होगा कि फ्रांस में चर्च के द्वारा लिया जाने वाला एक परकार के कर था जिसे टायद कहते थे यानि कि एक परकार का क्या था धार्मिक कर था ठीक है तो आपको ध्यान में रखना है और टायल जो था वो कौन सा कर था तो राजा के द्वारा लिया जाने वाला कर को टाइल कहा जाता था ठीक है आपको ध्यान में रखना है ने नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 18 नेपोलियन का कोड के नाम से जाना जाता है अप्सन नमबर A है कानून का संग्रह सैनिक का नेतरित्वे या मुद्रा परनाली या कुशल स्रमिक संग तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अप्सन नमबर C मुद्रा परनाली नेपोलियन का कोड के नाम से जाना जाता है ठीक है आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर 19 करांती के समय फ्रांस में कितनी अबादी किसान थी टिक है आप्सन नमबर A है 90 परतिसत आप्सन नमबर B है 70 परतिसत आप्सन नमबर C है 80 परतिसत या 60 परतिसत तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जब फ्रांस की करांती का सुरुवात हुआ था उस समय फ्रांस में किसान 90% था और 60% क्या था कुलीन और चर्च लोग थे ठीक है यानि कुलीन और पादरी लोग थे नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 20 फ्रांस की केलियों में दास्ता कब समाप्त हो गई ओप्सन नमबर है ए 1848 में या 1857 में या 1957 में या इन में से कोई नहीं तो इसका सही उतर हो जाएगा फ्रांस की केलियों में दास्ता को 1848 में समाप्त कर दिया गया ठीक है दोस्तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर आउन कर लेजेगा ताकि आने वाले वीडियो का नोड़ी पे कैसा आपको मिल सके अब वीड तरह के वीडियो जाते हैं तो भी कमेंट किजेगा टेक क्यार बाई बाई धन्यवाद